नमस्कार, आज हम बात करेंगे Agya chakra की। Agya chakra जिसको हम थर्ड आई यानी तृतीय नेत्र के नाम से भी बुलाते हैं, और आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे विभिन्न उपायों के द्वारा हम अपने इस Agya chakra को अथवा तृतीय नेत्र को जागृत कर सकते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, हमारे सूक्ष्म शरीर में स्थित सात चक्रों की श्रृंखला में Agya chakra छठे स्थान का चक्र है और यह हमारे दोनों बाहों के बीच में, हमारी दोनों आईब्रोज के बीच में स्थित है। और अगर हमारा यह चक्र सही स्थिति में संतुलित बना रहे अथवा पूर्ण रूप से यदि जागृत हो जाए तो इससे हमें बहुत सारे शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक लाभ प्राप्त होते हैं। जैसे कि अगर यह चक्र हमारा जागृत हो जाए तो हमारा ब्रेन शार्प होने लगता है, हमारी मेमोरी पावर इंक्रीज होने लगती है, हमको मेंटल क्लियरिटी आ जाती है और हमारी इमेजिनेशन और विजुअलाइजेशन की जो शक्ति है वो बहुत बढ़ जाती है। इसके अलावा बहुत प्रकार की हमें शक्तियां भी इस तृतीय नेत्र के जागृत होने से प्राप्त होती हैं, जैसे कि टेलीपैथी, एस्ट्रल ट्रेवल वगैरह वगैरह। और अगर बात करें आध्यात्मिक लाभ की, तो अगर हमारा तृतीय नेत्र पूर्ण रूप से जागृत हो जाए तो हमें मोक्ष की भी प्राप्ति हो जाती है, हम एनलाइटन बीइंग हो जाते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि ऐसे कौन से उपाय हैं या टेक्निक है जिनको इस्तेमाल करके हम अपने तृतीय नेत्र को जागृत कर सकते हैं, उसकी शक्ति को बढ़ा सकते हैं। तो उसी संदर्भ में सबसे पहला उपाय है अपनी intuition power को स्ट्रॉन्ग करना। क्यों? क्योंकि intuition power हमारे अंदर एक ऐसी शक्ति है जो जितनी ज्यादा आपके अंदर जागृत होगी और जितना आपके अंदर काबिलियत होगी अपनी intuition power को सुनने की, उतना आपका Agya chakra जागृत होने लगेगा। यानी कि ये दोनों चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं। यदि आपकी intuition power स्ट्रांग होगी तो आपका Agya chakra भी एक्टिवेट उतनी ही पावर में हो जाएगा। या दूसरी बात भी हो सकती है कि यदि आपका Agya chakra जितना ज्यादा स्ट्रांग होता चला जाएगा, खुलता जाएगा, उतनी आपकी intuition power बढ़ती चली जाएगी। अब हम ये समझते हैं कि intuition power कहते किसे हैं, इसका क्या मतलब है। इंट्यूशन को हम हिंदी में अंतर्ज्ञान अथवा अंतःप्रज्ञा के नाम से जा, जानते हैं। यानी कि अगर हम इसको परिभाषित करना चाहें तो यदि किसी भी घटना को घटित होने से पहले ही यदि आपको उसका पता चल जाता है बिना तर्क और बुद्धि की सहायता से, तो ये intuition power है। यानी कि एक सुपरनैचुरल आपकी क्वालिटी है। इसको हम आत्मा की आवाज के रूप में, इनर साउंड के रूप में या पूर्व दैवीय संदेश के रूप में भी जानते हैं।
इसे मैं आपको एक उदाहरण के रूप में समझाता हूं। कई बार आपने देखा होगा कि आपका मन बेचैन होने लगता है और आपको समझ नहीं आता कि मेरे मन में ये बेचैनी क्यों हो रही है। तो कुछ ही देर बाद आपको खबर आती है कि आपके फला रिश्तेदार की दुर्घटना हो गई है। तो ये एक संकेत आया था आपके अंदर कि कुछ गलत होने वाला है। या कई बार ऐसा भी होता है कि आपका मन बहुत आनंदित हो जाता है, आपको बहुत खुशी महसूस होती है, जबकि कोई बाहर उसका स्पष्ट कारण भी नहीं होता। तो कुछ देर बाद आपको कोई खुशखबरी मिल जाती है। तो ये खुशखबरी का ही आपके अंदर पहले से एक आ, संकेत आपको मिला था कि कुछ अच्छी खबर मिलने वाली है। तो इस तरह के भाव यदि आपके अंदर उठते हैं और आपके वो चीज आपकी वो पूरी भी हो जाती है तो इसको हम इंट्यूशन बोलते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कोई भी घटना जब स्थूल रूप से घटती है तो स्थूल रूप से घटने से पहले वो सूक्ष्म जगत में घटती है। जैसे कि मान लीजिए कोई फिल्म बनती है तो फिल्म बनने से पहले उसकी स्क्रिप्ट लिखी जाती है। तो जब कोई घटना स्थूल रूप से घटने से पहले सूक्ष्म रूप में घटे तो उसकी जो प्रतिसंवेदना यदि आपको आ जाए, उसका मैसेज यदि आप तक आ जाए, तो इसको intuition power बोला जाता है। कहने का ये अर्थ है कि जो भी महत्वपूर्ण आपके जीवन में होना होगा तो यदि आपकी intuition power अच्छी होगी तो उसका संकेत आपको पहले से मिलना शुरू हो जाएगा। तो अब हम बात करते हैं कि अपनी intuition power को हम डेवलप कैसे कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम यह समझने की कोशिश करें कि हम अपनी इस शक्ति को कैसे विकसित कर सकते हैं, पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि हमारी यह शक्ति कमजोर ही क्यों हो जाती है। क्योंकि intuition power एक नेचुरल पावर है जो हर किसी व्यक्ति के अंदर स्वाभाविक रूप से होनी ही चाहिए। तो इसके हमारे अंदर कमजोर होने का कारण है हमारा मन, हमारा अशांत मन। आप देखना, यदि आप लगातार सोच विचार, विश्लेषण, तर्क वितर्क और एनालिसिस करने करते रहते हैं, यानी कि हर वक्त अपने माइंड में ही यदि आप घुसे रहते हैं, तो ऐसे में क्या होगा, आपके माइंड का फंक्शन क्या होगा। फिर जब आप लगातार इस प्रकार आप सोच विचार करेंगे तो आपकी मेमोरी में जो भी स्टोर करके रखा होगा, यानी कि आपकी स्मृति के अंदर जो भी पॉइंट्स होंगे, वही चीजें आपकी स्मृति से, आपकी मेमोरी से बाहर आएंगी। ऐसे में फिर आपकी इंट्यूशन ऊपर नहीं आएगी, क्योंकि आप फंक्शन ही ऐसा कर रहे हैं। एक्चुअली होता क्या है, जो हमारी जो थिंकिंग करने की जो हैबिट है या जो स्टाइल है वो हमारे लेफ्ट ब्रेन से जुड़ा हुआ है। जो व्यक्ति अपने लेफ्ट ब्रेन को ज़्यादा यूज करेगा वो बहुत ज़्यादा सोच विचार, विश्लेषण और लॉजिक के साथ चलने वाला होगा। लेकिन जो हमारा इंट्यूशन का जो फंक्शन है वो हमारे लेफ्ट ब्रेन में नहीं आता है, वो हमारे राइट साइड के ब्रेन में आता है। तो अगर आप अपने बहुत ज़्यादा सोच विचार करेंगे तो आप वन साइडेड ब्रेन को यूज कर रहे हैं और जो आपके ब्रेन का जो दूसरा फंक्शन है राइट साइड का, उसको आप मौका नहीं दे रहे हैं आगे बढ़ने का। तो जब तक आपका राइट साइड का ब्रेन भी उसी प्रकार फंक्शन नहीं करेगा जैसे आपका लेफ्ट साइड का ब्रेन कर रहा है, तो आपकी intuition power आगे नहीं बढ़ पाएगी, डेवलप नहीं हो पाएगी, क्योंकि आपकी intuition power आपकी लेफ्ट ब्रेन का हिस्सा नहीं है या उसका फंक्शन नहीं है, ये आपके राइट साइड के ब्रेन का फंक्शन है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, आपको अपनी ज्यादा सोचने की आदत को तोड़ना होगा और बदले में अपने मन को शांत और रिलैक्स करना होगा। आप देखना, कभी भी जब भी आपको मौका मिले आपको एक काम करना है कि अपने माइंड को ऑब्जर्व करें, और यदि आपको लगे कि आपका माइंड बिना मतलब के सोच विचार कर रहा है, यूजलेसली थिंकिंग कर रहा है, तो आप तत्काल अपने आप को उस स्थिति से अपने आप को बाहर निकालें और अपने आप को, अपने माइंड को ऑब्जर्व करें और अपने आप को शांत करने की कोशिश करें। लेकिन यदि आपको लगे कि आपके लिए मुश्किल है तो आप किसी ध्यान विधि का सहारा लें, कोई मेडिटेशन टेक्निक करें, चाहे तो मंत्र जाप करें, चाहे तो विपश्यना मेडिटेशन को यूज करें, और धीरे-धीरे ध्यान की विधियों का सहारा लेते हुए अपने आप को थिंकिंग पैटर्न से बाहर निकालकर अपने मन को रिलैक्स करने की कोशिश करें। तो जब आपका माइंड थिंकिंग मोड से धीरे-धीरे बाहर आने लगेगा और आपका माइंड साइलेंट मोड में एंटर करने लगेगा, वैसे वैसे आप देखेंगे कि आपको अपनी आत्मा की आवाज, आपको अपनी इंट्यूशन की जो साउंड है वो आपको सुनाई देनी शुरू हो जाएगी। एक्चुअली में अभी भी हमारी इंट्यूशन वर्क करती है, हमको अपना काम वो करती है, लेकिन क्योंकि हम बहुत ज़्यादा विचारों की भीड़ में हर वक्त घिरे रहते हैं, इसलिए अपने विचारों की भीड़ के शोर की आवाज़ में हम अपनी इंट्यूशन की जो महीन सी सूक्ष्म आवाज़ है उसे सुन नहीं पाते हैं। तो फाइनली मैं आपको यही कहना चाहता हूं कि आप अपने मन को शांत करें और मन को शांत करके अपनी जो इंट्यूशन की जो साउंड है उसको सुनने की कोशिश करें। तो जैसे जैसे वो आपको अपनी अंतःप्रेरणा, अपनी इंट्यूशन की साउंड सुनाई देनी शुरू होगी, वैसे वैसे ही आपका जो तृतीय नेत्र है वो भी जागृति में आना शुरू हो जाएगा। इंट्यूशन के बाद अब हम बात करते हैं अगली टेक्निक की, जिसका नाम है विजुअलाइजेशन। विजुअलाइजेशन मतलब चित्रण करना, कल्पना करना, इमेजिनेशन करना। जैसे इंट्यूशन Agya chakra का एक स्वाभाविक गुण है, ऐसे ही चित्रण करना या विजुलाइज करना भी Agya chakra का एक स्वाभाविक नेचुरल ट्रेट है या उसका ये गुण है। तो ये गुण जिस व्यक्तियों में जितना ज्यादा डेवलप होता है, उनका Agya chakra उतना ही ज्यादा अच्छी स्थिति में होता है। लेकिन जिनकी इमेजिनेशन पावर या Visualization power अगर वीक है, वीक होती है, तो इसका मतलब उनका तृतीय नेत्र या Agya chakra भी उतनी ही कमजोर स्थिति में होता है। तो हम क्या करेंगे, अगर हम अपनी विजुलाइजेशन को पावर को यूज करेंगे तो इससे हमारा Agya chakra डेवलप होना शुरू हो, हो जाएगा, क्योंकि ये उससे जुड़ा हुआ गुण है। अब हम एक विधि करेंगे जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। इस विधि से, टेक्निक से आपको दो लाभ होंगे। एक तो आपकी मनोकामना पूरी होगी, आपकी इच्छा पूर्ति होगी, आप अपने डिजायर को पूरा कर पाएंगे, और दूसरा साथ साथ आप अपनी Agya chakra को भी हील कर पाएंगे, उसको एक्टिवेट कर पाएंगे, उसमें जागृति ला पाएंगे। तो आपको एक विधि करनी है और वो विधि कैसे करनी है वो मैं अब आपको बताता हूं। सबसे पहले आप ध्यानस्थ होकर बैठ जाएंगे। ध्यानस्थ होकर बैठने से मेरा क्या मतलब है? मतलब आप अपनी कमर को सीधा रखते हुए, गर्दन को सीधा रखते हुए, पद्मासन, सिद्धासन या किसी भी सुखदायक आसन में आप आराम से बैठ जाएंगे। दोनों हाथों को अपने घुटनों पे ज्ञान मुद्रा में बना के रखेंगे, आईज को बंद रखेंगे और अपनी श्वास को शांत करेंगे, अपने मन को शांत करेंगे। और जब आप पूरी तरह से शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक रूप से शांत हो जाएंगे तो फिर इस प्रकार शांत होने के बाद और ध्यानस्थ होने के बाद आपको एक कल्पना करनी है, एक इमेजिनेशन करनी है। क्या करना है इमेजिनेशन? आप कभी सिनेमा हॉल जब गए होंगे तो जब आप सिनेमा हॉल जाते हैं तो आप एक बड़ी आपको स्क्रीन नजर आती है सामने, सिनेमे का पर्दा नजर आता है। तो वही सेम स्क्रीन सिनेमा की, उसकी जो, आ, उसका जो पर्दा है वो सेम स्क्रीन आपको अपनी थर्ड आई पे विजुलाइज करनी है। मतलब आपको ये कल्पना करनी है कि आपके दोनों बाहों के बीच में आपके Agya chakra के स्थान पर एक छोटी सी स्क्रीन लगी हुई है सिनेमा की। अब इस सिनेमा के पर्दे पर आपको क्या करना है, एक फिल्म चलती हुई देखनी है और फिल्म में कोई और नहीं होगा बल्कि आप खुद होंगे। और इस फिल्म पर आप अपने आप को कैसे देखना है, आपकी जो भी डिजायर है, जो भी इच्छा है जो आप पूरी करना चाहते हैं या आपका कोई ड्रीम है, उस ड्रीम को आपने manifest करना है इस स्क्रीन के ऊपर। कैसे? उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आप डॉक्टर बनना चाहते हैं, तो आपने क्या करना है, उस स्क्रीन के ऊपर अपने आप को सफेद कोट डाले हुए डॉक्टर की तरह विजुलाइज करें और कल्पना करें, विजुलाइज करें कि आप पेशेंट्स को चेक कर रहे हैं, उनको डायग्नोज कर रहे हैं, उनको मेडिसिन बता रहे हैं, उनका इलाज कर रहे हैं और पूरी डिटेल के साथ देखें, आराम आराम से, बहुत धीमी गति से आराम से आपने इस पूरे चित्रण को करना है।
और पांच मिनट से लेके आधे घंटे तक आप इस प्रकार की कल्पना को करते रह सकते हैं, जितना देर आपका दिल करे, कम से कम पांच मिनट, अधिक से अधिक तीस मिनट तक आप अपने आप को इस प्रकार का विजुलाइज करते रहें। तो इससे क्या होगा, इससे आपको दो लाभ होंगे। एक तो जो आप विजुलाइज कर रहे हैं, जो भी आप कल्पना कर रहे हैं, वो कल्पना एक ना एक दिन आपकी पूरी हो जाएगी। क्योंकि यदि आप Agya chakra पर, तृतीय नेत्र पर किसी भी प्रकार की यदि कल्पना करते हैं तो एक ना एक दिन पूरी हो जाती है। और दूसरा, इस जब आप इस प्रकार अपना ध्यान अपने Agya chakra पर लगा के रखेंगे, इससे आपकी प्राण ऊर्जा आपके तृतीय नेत्र पर एकत्रित होनी शुरू हो जाएगी और आपका तृतीय नेत्र जागृत होना शुरू हो जाएगा। तो ये दो लाभ आपको प्राप्त होंगे। आपको कम से कम चालीस दिन इस टेक्निक को करना है और अधिक से अधिक आप कितना भी कर सकते हैं, लेकिन कम से कम आपको चालीस दिन करना है। तो इस प्रकार भी, इस प्रकार के विजुअलाइजेशन से भी आप अपने तृतीय नेत्र को जागृत कर सकते हैं।